Hello everyone, यह question neat में 2006 माय होगा है, कि position as a function of time given है, तो how long particle will travel before coming to rest? तो हमने आपको बता रखा है कि position as a function of time given हो, तो velocity आप डारेक्ट लिख सकते हैं, यहाँ पर 40 into t की पावर 0 है, तो 40 into 0, 0 हो जागा राइट, फिर plus t की पावर 1 है, तो 12 into 1 और t की एक पावर कम कर देना है, तो t की पावर 0 हो गया, फिर minus यह 3 और t की एक पावर कम कर देना है, और before coming to rest, मतलब velocity 0 करना है, तो यहाँ से t आजाएगा 2 second, तो t equal to 0 पे अगर आप ध्यान से देखें, तो position उसका केतना था, 40, t 0 0 put करोगे तो, और t equal to 2 second पे कितना आजाएगा position, इसमें 2 put करोगे तो आपको आजाएगा 56, तो कितना दूरी चल लिया, पहले वो 40 पे था, 40 से 56 मतलब 16 मीटर वो travel कर लिया है, तो option will be a 56 मत कर देना, यह तो total displacement है,